हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. आज हम बात करेंगे कि Power of Semen क्या है और लोगों के जो बहुत एक्स वाई जेड तरह के जो सवाल हैं, जो कन्फ्यूजन है और जो एक डिप्रेशन है एक चीज़ को लेके और एक बहुत ही कंट्रोवर्सल डिबेट है दुनिया में कि भाई आ, सीमन क्या है, उसका क्या यूज़ है, हमें हैंड प्रैक्टिस करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, उसका सही इस्तेमाल क्या है, कितने दिन में हमें आ, सेक्स के लिए जाना चाहिए या कितने टाइम में हमें हैंड प्रैक्टिस करना चाहिए। बहुत सारे लोग कहते हैं कि हैंड प्रैक्टिस नहीं करना चाहिए, लेकिन बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि वो एक नॉर्मल है, नेचुरल सी प्रक्रिया है। तो पहले तो मैं सबसे पहले आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि हैंड प्रैक्टिस कोई नेचुरल या नॉर्मल या कोई प्राकृतिक प्रैक्टिस नहीं है। हैंड प्रैक्टिस बुरा है या अच्छा है या कितना ज़्यादा हो कम हो, ये एक अलग सवाल है और साइंटिफिक वे में उसका जवाब दिया जा सकता है। लेकिन सोशल मीडिया पे जाइए, बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें करते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि भाई उससे कुछ नहीं होता, आप कितने बार भी हैंड प्रैक्टिस करिए। तो अपने आप में ये एक बहुत ही नॉनसेंस आंसर है और ये लोग केवल अपने वीडियो को वायरल करने के लिए, फेम के लिए और बहुत ज़्यादा वायरल होने के लिए बहुत सारी गलत बातें वीडियो में बोलते हैं। मैं किसी का नाम तो नहीं ले सकता, लेकिन एक डॉक्टर साहब ने एक वीडियो मैंने देखा और वो बहुत ही फेमस हॉस्पिटल है, बहुत बड़े डॉक्टर हैं, तो वो ये कहते हैं कि भाई हॉलीवुड बॉलीवुड वाले जो लोग सेक्स करते हैं वो तीस चालीस पचास मिनट तक उनका टाइम होता है और वो कोई नॉर्मल सेक्स करते हैं, वो कोई अल्कोहल लेके या कोई सडेशन लेके एक्ट नहीं करते। तो पहले मैं उन डॉक्टर साहब की नॉलेज के लिए और दुनिया वाले जो लोग ये बात करते हैं कि ड्यूरेशन तीस दस मिनट हो सकता है, बीस मिनट हो सकता है, चालीस मिनट हो सकता है, उन सबको एक साइंटिफिक आंसर में ये देना चाहता हूँ कि किसी भी इंसान का सेक्स का जो ड्यूरेशन है, जो टाइम है, वो दो से आठ मिनट का होता है। और दुनिया में ऑन एन एवरेज एक इंसान एक्टिव सेक्स पेनिट्रेशन को फोर फाइव मिनट तक ही चला सकता है, मैक्सिमम एट टेन मिनट तक चला सकता है। ये एक साइंटिफिक रिसर्च कहती है, ये क्लिनिकल डेटा कहता है। अब इस थॉट से होता क्या है कि बहुत सारे जो नॉर्मल बच्चे होते हैं जो दो से पाँच मिनट सेक्स कर पाते हैं या फिर एट मिनट कर पाते हैं, उनके अंदर ये लोग, ये डॉक्टर एक हीन भावना पैदा करते हैं, एक कहीं ना कहीं कॉम्प्लेक्स पैदा करते हैं। एक दो मिनट वाला आदमी, एक पाँच मिनट वाला आदमी भी ये सोचने लग जाता है कि वो सेक्सुअली कमज़ोर है, वो कैपेबल नहीं है, वो अपने पार्टनर को सेटिस्फाई नहीं कर सकता, उसको सेक्स संबंधित प्रॉब्लम्स हैं। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता है। जितने लोग दुनिया में हेयर एंड there धक्का खा रहे हैं, दवाई ले रहे हैं, उनमें से देखा ये गया है कि 70% लोग बिल्कुल नॉर्मल होते हैं, उनको हर लेवल पे मिसगाइड किया जा रहा है। वो खुद भी मिसगाइड हो रहे हैं, वो गलत इन्फॉर्मेशन लेते हैं, इन्फॉर्मेशन के आधार पर अपना एक ओपिनियन बना लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आप सबको एक बात क्लियरली कह देना चाहता हूँ कि किसी इंसान का जो एक्टिव टाइम है सेक्स का, पेनिट्रेशन का, वेजाइनल सेक्स का, वो एक मिनट हो सकता है, दो मिनट हो सकता है, फाइव मिनट हो सकता है, मैक्सिमम एट मिनट हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं होता है। और इससे ज़्यादा जो टाइम वाली बात डॉक्टर्स करते हैं, केवल उनको अपना हॉस्पिटल चलाना है, अपनी दवाइयाँ बेचनी है, आपको मिसगाइड करना है, आपको हीन भावना पैदा करनी है, जिससे वो आपसे बिजनेस करेंगे, आपको दवाइयाँ देंगे, आपको ऑयल देंगे, आपको क्रीम देंगे और ये सब कुछ चलता रहेगा, लेकिन इन सब से आपको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। अब मैं दूसरे लेवल पे आता हूँ कि हैंड प्रैक्टिस करना आखिर क्यों ज़रूरी है। मेरा मानना यह है कि यदि कोई इंसान आ, किसी को यदि नाइट फॉल होता है हफ्ते में एक दो बार, तो नाइट फॉल भी बिल्कुल नॉर्मल प्रक्रिया है और नाइट फॉल होना कोई बुरी बात नहीं है। यदि आप नाइट फॉल के साथ अपनी बॉडी को मैनेज कर पा रहे हैं तो बिल्कुल करें, आप हैंड प्रैक्टिस के लिए ना जाएं। मैं हैंड प्रैक्टिस के फेवर में इसलिए नहीं हूँ कि हैंड प्रैक्टिस करना एक या दो बार हफ्ते में बुरी बात तो नहीं है, लेकिन हैंड प्रैक्टिस जब लोग शुरू करते हैं तो आफ्टर सम टाइम देखा यह जाता है कि वो मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से उस पर डिपेंडेंट हो जाते हैं, उन्हें आदत बन जाती है और वो लगातार फिर एक उसी सर्कल में फंस जाते हैं और उसी चीज़ में लगे रहते हैं और उनको एक एडिक्शन हो जाता है, ये एक नशा बन जाता है। अब बात ये आती है कि सीमेन का या स्पर्म का जो प्रोडक्शन है, एक स्पर्म को या सीमेन को प्रोड्यूस करने के लिए बॉडी के हार्मोन्स यूज होते हैं, बॉडी का न्यूट्रिशन यूज होता है, बॉडी के विटामिन्स यूज होते हैं, एनर्जी लगती है, प्रोटीन खर्च होती है। यदि आप एक्सेसिव हैंड प्रैक्टिस करेंगे तो एक्सेसिव प्रोडक्शन बॉडी को करना पड़ेगा, यानी बॉडी को आपने एक लोड में डाल दिया है, एक प्रेशर में डाल दिया है। लगातार बॉडी फिर आपको कि बॉडी के अंदर स्पर्म और सीमेन प्रोड्यूस होगा और बॉडी लगातार अपनी पूरी एनर्जी, हार्मोन्स मैक्सिमम उसमें ही आपके खर्च होंगे। तो ये एक प्रोडक्शन की प्रक्रिया है। यदि आप इसको बढ़ाएंगे तो आपको शारीरिक कमज़ोरी आएगी, आपको मानसिक कमज़ोरी आएगी, आप उस पर निर्भर होंगे, आपके अंदर एंजाइटी या डिप्रेशन आएगा, आपके अंदर हीन भावना डेवलप होगी और ग्रेजुअली दूसरी चीज़ों से आप हट जाएंगे, आप डिफोकस हो जाएंगे। तो मेरा कहने का सिंपल मतलब ये है कि यदि आपके बॉडी में सीमेन और स्पर्म बन रहा है तो वो निकलेगा, वो हैंड प्रैक्टिस से आप उसे निकाल लीजिए या नाइटफॉल से वो निकले। लेकिन जितना आप नेचुरली चीज़ों के साथ जिएंगे आपको कम तकलीफ होगी। ये बॉडी को डिसाइड करने दो कि उसे कब कितना सीमेन और स्पर्म बनाना है और उसको कब निकालना है। यदि नाइटफॉल हो गया, आपके कपड़े ख़राब हो गए, तो उसको आप वॉश कर सकते हो। आपका अंडरगारमेंट्स वैसे भी डेली आप वॉश करते हो। यदि स्पर्म उसमें आ गया, स्पर्म यूरिन से ज़्यादा बुरा नहीं है, स्टूल से ज़्यादा बुरा नहीं है, उसके अंदर कोई बहुत बड़े टॉक्सिन्स नहीं है, वो बहुत बड़ी बीमारी नहीं करेगा आपको। तो बहुत सारे लोगों का तर्क है जी कपड़े ख़राब हो जाते हैं, नींद ख़राब हो जाती है। कपड़े ख़राब होना, नींद ख़राब होना बहुत बड़ा इशू नहीं है। इशू ये है, मुद्दा ये है कि सही क्या है आपके स्वास्थ्य के लिए, सही क्या है आपके ब्रेन के लिए, सही क्या है आपके हेल्थ के लिए, और सही क्या है आपके फ्यूचर के लिए और आपकी स्टडी के लिए और आपके वर्क के लिए। तो सही ये है कि नेचर ने जो जैसी चीज़ बनाया है उसको वैसे आप छोड़ दीजिए, उसको वैसे ही आप एक्सेप्ट कर लीजिए। आप पहले पॉर्न देखेंगे, फिर आप हैंड प्रैक्टिस करेंगे, फिर दोबारा से आप पॉर्न देखेंगे, फिर दोबारा हैंड प्रैक्टिस करेंगे। आपकी बॉडी ने अभी आपका सीमेन स्पर्म प्रोड्यूस किया, वो दोबारा से करेगी। यदि आपके पास रॉ मटेरियल नहीं है, हार्मोन्स नहीं है, तो फिर आपकी बॉडी पे लोड पड़ेगा। यानी जितनी आपकी बॉडी की क्षमता है वो उतना ही प्रोडक्शन कर सकती है। यदि आप उससे ज़्यादा फोर्सफुली प्रोडक्शन कराएंगे तो बॉडी पे लोड पड़ेगा, दिमाग पे जोर पड़ेगा, आप cognitive रूप से बीमार हो जाएंगे। आपको या तो डिप्रेशन हो जाएगा या एंजाइटी हो जाएगी, या उसके बाद का रिजल्ट होगा कि आपको सेक्स की लत लग जाएगी। हैंड प्रैक्टिस करते करते लोग उसको एक्सेसिव करने के बाद लोग प्रोफेशनल के पास भी जाते हैं, फिर उनको एक चीज़ ग्राइंड करती रहती है बार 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 बार, उनके ब्रेन में वही चीज़ चलती रहती है। यानी इसको अब दूसरी तरीके से समझिए कि जिस तरीके से हम दारू या किसी भी केमिकल का नशा करते हैं, उससे हमारे हार्मोन्स सेरोटोनिन और डोपामाइन को आदत हो जाती है उस चीज़ की, उसी तरीके से आपके ब्रेन को, शरीर को हैंड प्रैक्टिस की आदत हो जाएगी और फिर आप हार्मोनली चपेट में आएंगे। यानी अब बायोकेमिकल रूप से आप उस चीज़ के आदी बन गए हैं और आपको ये एक बीमारी का रूप लेगी और एक लत का रूप लेगी, जिससे आपको बहुत बड़े नुकसान होंगे। तो अबाउट द सीमेन और अबाउट द स्पर्म, उसमें एक एनर्जी है, वो एक प्रोटीन मॉलिक्यूल्स है, उसको आप पॉजिटिवली अपनी बॉडी को बिल्ड करने में लगाइए, आप पढ़ाई में लगाइए, आप दूसरे कामों में लगाइए, अपनी cognitive, physical और mental पावर को स्ट्रॉन्ग करिए। यदि आप सीमेन को बार बार निकालेंगे बाय हैंड प्रैक्टिस, तो उसके प्रोडक्शन में ही आपके शरीर की और दिमाग की सारी एनर्जी और एबिलिटी खर्च होगी, फिर आप लाइफ में दूसरा कुछ नहीं कर पाएंगे। तो यही एक तरीका है कि आप इमीडिएटली फोर्स फुली हैंड प्रैक्टिस ना करें और उसके पीछे ना पड़ें। और ये पॉर्न और लोगों की वीडियो देख के आप जो मोटिवेट हो रहे हैं कि भाई hand practice is a very much normal practice, normal practice है, लेकिन कौन डिसाइड करेगा कि आप हफ्ते में एक से दो बार ही हैंड प्रैक्टिस करें? कौन ये डिसाइड करेगा कि आज आप एक बार हैंड प्रैक्टिस करते हैं, कल आप दस बार नहीं करेंगे या कल बीस बार नहीं करेंगे, या आने वाले कल में आप उसके आदी नहीं होंगे? और जब आप उसके आदी हो जाएंगे, आप डिपेंडेंट हो जाएंगे, तो फिर आपको सेक्स की लत या मास्टरबेशन की लत नहीं पड़ेगी। ये कौन फिक्स करेगा, ये कौन डिसाइड करेगा? जो लोग यूट्यूब पे ये बातें करते हैं, क्या उनके पास कोई मैकेनिक कंट्रोल मैकेनिज्म है उस चीज़ को रोकने की? Answer is completely no. Masturbation का नशा तम्बाकू के नशे के जैसा है, अल्कोहल के नशे के जैसा है, दूसरे सडेशन के नशे जैसा है। आप इसको समझें और इसको कंट्रोल कॉन्शियसली रखें, मिनिमाइज रखें या तो, या फिर आप इसको इमीडिएटली स्टॉप कर दें। नेचुरल नाइटफॉल की व्यवस्था है आपके शरीर में, जब स्पर्म का, सीमेन का लेवल बढ़ेगा तो वो नेचुरली आपके शरीर से बाहर निकल जाएगा। That is very much normal. Thank you very much and take care yourself.